Now, I would like to invite Dr. Pangaj Pante, Secretary, Government of Uttarakhand, to present their best practices. कि ये एक ऐसा फोरम है, जहां से हम लोग एक दूसरे स्टेट के जो अच्छे इनिशेटिवस हैं, उससे सीख सकते हैं, और Government of India, Ministry of Ayush को भी मैं धन्यवाद करता हूँ कुनों ने ये मौका दिया है हम लोग को, कि हम लोग आपस में एक दूसरे के जो अच्छे काम है उससे है, और हम लोग उससे सीखने का प्रयास कर रहे हैं, और जैसा केरला के हमारे साथी ने बताया, वो मैं खुद भी हेल्थ में, रेगुलर एलोपैथिक साइड में, पांस साल मैंने काम किया, स्टेट गवर्मेंट में, और मैं खुद ऑक्टर हूँ, तो मेरा बैगराउंड अलोपैथिक का रहा है, बहुत टाइम काम भी कर लिया मैंने, और एक साल से मैं आयूश में हूँ, अपने राज्य में, तो निश्चित रूप से उसका फाइदा मिलता है, और जब मैं अपने प्रदेश के आयूश के डॉक्टर्स को कुछ कहता हूँ, तो उनको ये फिर मै insist करता हूँ कि मैं अलोपैथिक डॉक्टर होके, तुम्हें ये रात कह रहा हूँ करने के लिए तो फिर इससे तो अच्छा कुछ हो नहीं सकता है, तो क्योंकि कोविट के दौरान हम लोगों ने सब ने देखा, जैसा पहले भी बताया गया कि आयूश की और होमेपैथिक की जरूर लिया होगा, तो ये हम लोग के लिए एक opportunity है आयूश विभाग के लिए आयूश में जो लोग practitioner हैं कि हम इसको अब यहां से आगे हमको ले जाना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि वो वापिस पीछे की तरफ नहीं जाएं, हम आगे की तरफ जाएं, तो हमने अप जैसा आप Vision देख सकते हैं, हम लोग उत्राखंड को Ayurved के मामले में, अग ऐसका एक wing Ayurved है, तो Ayurved के मामले में हम उत्राखंड को World Mayap पे Establish करना चाहते हैं, कि Ayurved का नाम लिया जाए तो उत्राखंड का नाम उसके साथ लिया जाए, उसी दिशा में हम लोग प्रयासरत ह जैसे आप जानते हैं अरुवेद की उत्पत्ती उत्त्राखंड से हुई और जितनी भी जड़ी बूटियां है उन सब का मेजर सोर्स उत्त्राखंड है तो हम उसको इत्लाइज करके उत्राखंड को दुबारा से स्टैबलिश करना चाहते हैं नेक्स्ट यह दो इनिशेटिव हैं हमारे आउट्रीच कैम्स कैपैसिटी बिल्डिंग आप यह कहेंगे कि आउट्रीच कैम तो पहले से ही चल रहे थे इसमें क्या हमने ऐसा खास कर दिया बिल्कुल ठीक बात है आउट्रीच कैम्स हर स्टेट लगातार करता रहा है करते रहत है था इसकी जब जरुवत बढ़ी तो लोगों ने लोगों को और सच्चाई बताना और आयुर्वेद और होमेपैद की जो स्ट्रेंथ है वो बताना का क्योंकि परसेटिव हैं लोग उनको इसी यही मौका है जो हम पहुंच सकते हैं और बता सकते हैं उनको तो यह मेजर हम हमने हैं जैसा आप में से सबी रोग जानते हैं कि आयुश में जहां सिर्फ OPD होती है वहाँ पे डॉक्टर्स दो बजे में खाली हो जाते हैं दो से दो या आइठ से दो या आठ से काम नहीं होता काम नहीं होता कि कोई emergency नहीं है पेशेंट नहीं जिनको देखें तो हमने ये प्लैन किया कि हमारे जो डॉक्टर है उसके फील्ड के वो हपते में दो बार जो उनका कैश्मेंट एरिया है वहाँ पे किसी भी एक गाउं में जाएंगे एनाउंस करके जाएंगे वहाँ बैठेंगे वह स्कूल में पंचायद घ करें और अगर कोई ऐसा केस आता है ऐसा कोई पेशेंट या ऐसी कोई चीज आती है उनको अपने होस्पिटल में भुलाएं और फिर बाकी फॉलॉप करें तो यह डिफरेंस है हमारे आउटरीच के हम में कि हमने जो हमारा जो वर्किंग आवारा उसी को इस्तेमाल किया है औ नेक्स स्लाइड माई यह सर्विसेद हमने दी वहाँ पर कोई हमने एक्स्ट्रा फंड नहीं खर्च किया कुछ नहीं किया बर डॉक्टर को कहा कि आप वहां जाएंगे और यह सारी चीज़ें डिसकस करेंगे बात करेंगे और जो जो चीज़ें आप ले आ सकते हैं जो आप 25 लाग की आबादी है और 3.25 लाग से ज्यादा बेनिफिशरीज को हम बेनिफिट दे चुके हैं उनके दोर स्टेप पे पहाड हमारा मैक्सिम पॉर्शन पहाड है वहाँ पे एक गाउं तक जाना ही बहुत मुश्किल है कई जहां पैदल भी जाना पड़ता है तो उस कंडि हमारे पास फीड आते रहता है नीचे से तो यह एक यूनिक तरीके का था जो हमने एक्जिस्टिंग सिस्टम को इस्तिमाल किया बाकी जो एक्चुल आउट्रीज कैम्प होते हैं जो बड़े मेले होते हैं वो तो हमारे लगते ही रहते हैं कभी जनता दरवार हुआ या मानन मंतरी जाए मुख्यमंतरी जाए या डीम कहीं पर जा रहे हैं तो उनके साथ तो हमारी टीम जाती है वो डेडिकेटेट टीम मलक से बेशते हैं लेकिन ये अपने ही कायचमेंट में अपना परचार अपनी विधाओं का परचार करके लोगों के अंदर ट्रस्ट बनाना कि ल जो आईउस का जो सेक्टर के जो लोग काम करने वाले हैं हमारे डॉक्τοर्स हमारे बागा लोग बहुत मौटिवेटर नहीं है काम करने लिए अभी बहुत ज्यादा फिल्ड में उनका मौटिवेशन नहीं है बहुत उनको एंथ हो नहीं है कि हम कुछ कर कर देंगे तो जब यह जाते हैं, मिलते हैं, लोगों से बात करते हैं, लोग ट्रस्ट करते हैं, लोग आते हैं, तो उनका भी मोटिवेशन बढ़ता है, हमारा यह भी काम है कि हम अपने लोगों को मोटिवेट करें, पबलिक तक जाने के लिए बोलें और जो हमारे लोग हैं, अगर वो मोटिवे हमारे centers पे लोग आने लगे हमारे जो hospital उनकी OPD बढ़ गई उससे लोग services लेने लगे जिनको जहां जरूरत लगी उनको पता चल गए का अच्छा होमेपाथी में यह availability है आयरुवेद में यह availability तो हम चले जाएं services ले लें यह सारी चीज़ें कर लें हम लोग और कैसे हम जो आयरुवेद में जो preventive health के concept है या जो हम बीमारी होने से कैसे रोख सकते हैं अपना दिन चरिया रितु चरिया के इसाब से क्या करें क्या नहीं करें उसको भी लोगों को समा सुनील जोशी जी है जो हमारे वाइस चांसलर है आयरुवेद यूश्टी के वो मर्म के एक authority है world over उनको भी हम लोग यूज कर रहे हैं उनके पढ़ाय हुए जो student जो doctors है उनको इस्तमाल कर रहे हैं मर्म में तो मर्म को भी हम लोग पुश कर रहे हैं क्योंकि मर्म में कुछ नहीं लगता जो expert है वो मोके पर जाके बहुत severe pain मुझे ही एक दिन बहुत ज्यादा neck में problem हो रही थी एक मर्म के हमारे doctor उनको मैंने बुलाया वो आए तीन चार मिनट के अंदर उनने pain मेरा 25% कर दिया तो उसको भी हम इस्तमाल करना चाहरे हैं जैसा मैम ने बोला था कि गठिया और उसके related जो होमेपैथी को bucket treatment है तो मर्म में भी बहुत सारे ऐसी चीज़े हैं जो कि बहुत अच्छा result दे रहे हैं तो हम field में भी मर्म के लोग का process होता है उसमें जो मर्म का concept है उसमें वो यह मानते हैं कि body के हर अंग का कोई-कोई point है तो उस point को press करके वो result देते हैं एक्यूप्रेशर तो मतलब एक्यूप्रेशर तो आप दूसरा concept होगा है लग बग मिलता है लो समझी है तो मतलब I am not expert in मर्मा लेकिन मैं क्या रहा तो आपकी मृत्यों हो सकती है तो उसके हिसाब से यह सुनिल सर ने treatment develop की है कि आपका कोई भी point तल रदे मर्म जो सिंपल ही सिखाते हैं यहां पर तल रदे मर्म है तो हमारा hypertension है तो आप पांच मिनिट उसको प्रेस करेंगे और पेशन का बीपी चेक करेंगे तो आपको उसका रिजर्ट देखने को मिलेगा कि उसका 10 पॉइंट या 20 पॉइंट डाउन हो गया उसी तरह वो बहुत सारे diseases में देते हैं हमने उनसे दो दिन की ट्रेनिंग ली थी तो हम बहुत चोटे-चोटे है लेकिन इसमें आपको कोई मैडिसीन नहीं चाहिए सिर्फ आपको अपने थंब और उंगली से उसको प्रेस करके ट्रिटमेंट कर सकते हैं तो हम विदाउट एनी इंवेस्टमेंट ये ट्रिटमेंट अपने पेशेंट को दे सकते हैं थैंक यू को अपने जोटेघन कर डियरूग चाहिए अच्छेल अवी पनीफने जोक्षम उर्जा केंद्र होते हैं जहां प्रेस करने से उसका जो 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 बोडि पाल्ट है वहां पेफलों आफ्टे अच्छे से होता है तो just by pressing and directing the energy in that body organ, we heal that particular organ. यही है मन्चिकिट सार. In fact, हम लोग G20 का एक हमारा इवेंट था राम नगर में, ननिताल में, तो वहाँ पर जो हमारे EMC थे, उनका फ्रोजन शुल्डर था, वो श्लिंग विंग लेके आया थे. मैंने का, क्या यार, तुम ऐसे क्यों गूम रहे हो, मेरी इतनी टीम है, इनसे बात करो, वो बन्दा जाके, दस मिनट के बाद ऐसे हाथ करके आगे, मैंने क्या हुआ, बोला, यह दमाब मेरा ठीक हो गया. तो मैंने का, दो दिन तुम यहाँ पे हो, तीन-चार बार करवालो, तो वो अब भी भी फोन करके मुझे कहते हैं, कि सर, आपने तो चमतकार कर वादी, मैंने का, मैंने नहीं किया, वो जो हमारी विदाएं हैं, जो established systems हैं, उन्हों नहीं किया है, तो हम लोग को प्राउड ह केम्स किये और जो छुटे वाले उनका भी हम बताएंगे, तो अपनी लाइब स्टाइल को चेंज करें, खासकर बच्चे लेगे, जो जो जाला दर्पी कोली खाते हैं, उनके गुर्दे खराब होने की बहुत संभावना होती है, हमारे देश में गुर्दे खराब होने का सबसे बड़ा कारणी यही है, तो देखिए अपनी आपको दुने है, और तब भी आपको उसरा स्मीशिक करेंगे, तो अपनी आपको शाफी आगा, देखिए पिला गुटड़ होने हैं, तो इजल होने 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 हम पना पहरों से जएकी दिए अवल नेके बाते ऊपको पर आला उन्रा, बुर्दा बात, थैला है को हमाने लिए, और आसे शितभाओे, चोड़े ज़्च दभरा इन देखिए ज़ मेंुर्च अटिए वर दि में आपको क्या प्रेशानी थे और आज आपको क्या लाव हुआ मेरको मेरको परिशानी के हाथ में उपर में को चकी है अब मेरा है तर भी रा निचा जाए है इस से तच्छवाले कार्मिकों के लिए उनके पढ़बार वालों के लिए आयूश के संबन्द में जागरूपता बढ़ेगी तक बागए तक नुए सुच्छ था था उजल रहा है नोगाए उकले मशुआ नहीं है यहां पर फिल्स कराइड बढ़ेगे लिए तोछेगे ले बहुत अच्छा लगा है यहां उनके लोगोणी अज लाब लिया है अवाड लाब़गा है तो लाब्याव है तो अच्छाओ क प्रवक्र जोपक्राइच झाली कि अजुज भी कि घुज जुज़ चुछू रुट ऑनाने के मुट खुदू अज प्रॉटे लिए सुटूंगा प्रॉटेश दोने भालाओ दोज़ सिर्टेट, प्रॉटेशिज में पॉटी जुज़ फुना जुज़ जा रुज़ लें ज कर दूसरा मैं शेयर करना चाहता हूं कपैस्टी बिल्डिंग जैसा मैंने पहले भी कहा कि बहुत डॉक्टर्स बहुत मोटिवेटेड नहीं थे और बहुत सारा वह अपने जब डिगरी कोर्स किया या पीजी कोर्स किया उसके बाद उनको कभी भी दस-पन्दरा साल में कोई मौका नहीं थे इसके अलावा हमारे डिपार्टमेंट में बहुत सारे लोग continue कर रहे हैं उसमें सबी लोगों को जो हमारे थेरेपिस्ट हैं, पंज कर्म सहायक से लेके, जो हमारे joint director तक हैं, सब को हमने training कराई, administrative training कराई, financial training कराई, plan करके, doctors को hands-on training, हमने जोद पूरी भेजा, हमने अपनी university में भी training कराई, private जो हमारे training प्रोवेडर्स हैं, उनके साथ भी हमने टाइप किया, जो अच्छा काम कर रहे हैं, केरला के कई सारे बड़े प्लेयर्स हैं, जो केरला में भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, उनको भी हमने पनिया बुलाया, अपनिया के लोगों केरला भी बेजा और कई और संस्थान में कि जो मोटिवेशन और स्किल और कॉंपेटेंस अगर हम मैच नहीं करा पाएंगे तो फिर पब्लिक का ट्रस फिर से खतम हो जाएगा अगर हम जो रिक्वाइड है वो नहीं कर पाएंगे तो इसके लिए भी अमने प्रयास किया तो दूसरा हमारा जो आप उसको मतलब मैं बेस प्रेक्टिस नहीं कहूंगा बट हाँ एक्चुली इड़ गूड प्रेक्टिस बाकी जो उसका रिजल्ट आगा वो निश्चित रूप से आगे स्टेट को ले जा सकता है नेक्स्ट नेक्स्ट हाँ प्लीज जानना चाहता हूं कि क्या मर्म चिकित्सा या एक्ट्यू प्रेसर या प्राकेर्टिक चिकित्सा के जो एक्सपर्ट है उसको हम लोग आई उसका जो मेडिकल कॉंसिल है उसके तहत निवन्धित कर सकते हैं या नहीं है अन्य राजों में क्या प्रेक्टिस है मैं यह यह रिक्वेस्ट करूँगा कि जब ट्री ब्रेक वगार हो तो गवन्धिया के जो सीनर ओफसर्स हैं वो इसको रेस्पॉंड करेंगा तो बेटर होगा दुबारा से ट्रेन किया पॉलिश किया री स्किल किया री ट्रेन किया नेक्स्ट और आउटकम आप देख सकते हैं अगर आप अब उनसे बात करें जो पहले और अब में बहुत जारी डिफरेंस आया उनको अपने अंदर कॉंफिडेंस आ गया है वो फील्ड में जाने से न अब आपना हंडेड परसेंट जो हमारा स्टाफ है डेपार्टमेंट का उसको हम ट्रेन करेंगे और रोटेशन यह प्लैंड रहेगा इस साल का हमने पूरा शिडिल कर दिया है कि वन थर्ड हमारे लोग ट्रेन हो जाएं और कॉंटिन्वेस पिर हर साल हर तीसर तीसर साल में उन सबकों ट्रेन करते चले जाएंगे नेक्स्ट इसके अलावा हमने पहला एक इनिशिटिव लिया हमने एलोपैथिक डॉक्टर्स को भी एक हफते की आयरुवेद की बेसिक आयरुवेद की ट्रेनिंग करी है आयरुवेद इनुश्टी के कॉलेबरेशन में हमारे जो अगर भी एक ठीन करते है तो सब की पॉजिटिव चीजें यूज करके ठीक करना हमारा दाईतो है तो उसको देखते हुए हमने जो हमारे गवरंवेद के जो प्रविंशल मेडिकल सर्विस के की उनको हमने एक हपते की ट्रेनिंग कराई है अपने आयरुवेद युनिवस्टी के माद्यम से उसका भी बहुत अच्छा रिजल्ट रहा है जो बेसिक आयरुवेदा है कि फील्ड में जब वह ऐलोपैथिक मेडिसिन प्रेस्क्राइब करें उसके साथ आयरुवेद की प्रोसे किया है उसको दो हपते करना चाहते हैं अल्टिमेटली उसको हम एक साल का सट्रिफिकेट कोर्स करना चाह रहा है वह हम फिर गश्च रहें हैं वह भी बहुत खुश रहे हैं उनका बहुत पॉस्टिव फीड़बैक था ने जो हम लोग, हमारा प्लान है, हम लोग स्टेट को, उत्राकिन स्टेट को, आयोवेज का, दुनिया का सबसे बड़ा सेंटर के रूम में स्थाविद करने के प्रयास कर रहे हैं। जो हम लोग सेंटर के रहे हैं। जो हम लोग सेंटर के रहे हैं। जोग सेंटर के राओना है, कर दो नहां लोग साविद को, जो चाहिए। कि यह प्रोफेसर सुनील जोशी जी है जो बाइसार चालना है कि यह भार निकालना है अगर कोई ऐसा वेखती है अगर कोई ऐसा वेखती है जो मैं अगर कोई एसा वेखती है कि यीन मैंने पले हाग चाहए अगर कर देब्याक तो मैंने आइरवेटी कर दावाईयं ले रहे हैं कि शी के आज आपकी दावाईयं ले रहे हैं ऑर शी से आज कीवर लगवर maravilhous आफ आफ इन सीडी रिवर्सल की अमने ट्रेनिग कर आई और उसमने स्टी भी अमने कमिशंन किए जो हमारे जो ढक्टरस नसीडी रिवर्सल्म जिन्होंने ट्रेनिग कि है वह अपने पैशेंट को ट्रैक करें और शे मैने बाद तक को बता है कि कितने पेशेंट को उन्होंने reverse किया, hypertension और diabetes उनकी कम हुई या खतम हुई है, जिससे फिर हम उसको document करके फिर और लोगों को हम train कर सके हैं, माधव बाग एक संस्ता है, जो पूने की संस्ता है, उन्होंने train किया है, उन्होंने establish किया है. नेक्स्ट, यह हमारा training schedule है, इस साल का जो हमने अलग-अलग category के अपने लोगों के लिए कर रखा है, नेक्स्ट, नेक्स्ट, थैंक्यू.